देखो जी, वीडियो में बार बार कहता हूँ, कोई भी जो ग्रह होता है, ratan क्या करता है, किसी भी ग्रह की पावर को बढ़ाता है। मान लो आपकी इस कुंडली में मंगल अच्छा है तो ratan धारण कर लिया, उसके अच्छे फल बढ़ जाएंगे। कई बार कैस-, ऐसा होता है कि ग्रह अच्छे फल भी देता है, बुरे फल भी देता है। तो यहाँ पे ratan धारण करने से क्या होगा, दोनों बुरे अच्छे फल भी बढ़ जाएंगे, बुरे फल भी। अगर आपकी कुंडली में मान लो यहाँ पे आपकी mithun lagan की कुंडली, तो मंगल अगर आपका पहले घर में बैठा है, तो यहाँ पे देखो जी पहले घर में बैठा मंगल अच्छे फल भी आपको देगा, बुरे फल भी। इसकी क्योंकि दृष्टियां भी होती हैं, चौथी दृष्टि, सातवीं, आठवीं। तो पहले घर में मंगल, इसमें पहले आप देखो कि इस कुंडली में किन घरों का मालक है। मंगल एक तो छठे घर का मालक है, छठे घर से देखते हैं शत्रु, रोग, कर्जा, और ये ग्यारहवें घर का मालक बनेगा जिस घर से देखते हैं लाभ, आमदन। अब देखो जी, अगर आपका मंगल किसी का पहले घर में बैठा है, खराब फल क्या देगा, जातक को क्रोधी बनाएगा, जातक क्रोधी होगा, जिद्दी होगा, हठी होगा, गुस्सा उसको आएगा ज़्यादा, हेल्थ भी खराब कर देगा। और तीन दृष्टियां हैं, चौथी दृष्टि पड़ेगी यहाँ पे, थोड़ा सा माता मकान वाहन के लिए अच्छा नहीं होगा। सातवें घर को देखा पत्नी के लिए भी अच्छा नहीं होगा, मतलब विवाह में देरी भी कर सकता है। आठवें घर को देखा वैसे उम्र लंबी कर देगा। तो अब क्योंकि छठे घर का मालक है <clears throat> तो सवाल है कि यहाँ पे ratan धारण ना करें या ना करें भाई, तो मैं आप बोलूंगा ratan बिल्कुल धारण नहीं करना, किसी भी कंडीशन में यहाँ पे ratan धारण मत करें। खाली अगर बैठा है आपका <clears throat> तो आप इसका दान करें, मंत्रों को सिद्ध करें, मंगल कवच का पाठ, स्रोत का पाठ करें। दूसरे घर में बैठा मंगल देखो जी भूल के ratan धारण नहीं करना, <clears throat> बहुत बड़े लेवल पे नुकसान देगा। क्या नुकसान देगा देखो जी, क्यों नुकसान देगा, क्योंकि नीच का बैठा है, ये कर्क राशि मंगल की नीच राशि है, बड़े लेवल पे नुकसान ये देगा। दूसरा घर है धन जोड़ने का, धन जोड़ने में बहुत ज्यादा दिक्कत होगी। और ग्यारहवें घर का मालिक है, आमदन को लेकर दिक्कतें आएंगी, कामकाज में लाभ नहीं मिलेगा, परिवार को लेकर दिक्कतें, वाणी कठोर कर देगा। छठे घर का मालिक का शत्रु बढ़ा देगा, रोगी बना देगा, कर्जदार, ननिहाल को लेकर दिक्कतें, भूल के ratan धारण नहीं करना। करना यहाँ पे क्या है, सिर्फ मंगल का दान करो, मंगल का, अ, मंत्रों को एक बार सिद्ध करो, मंगल कवच का पाठ, स्रोत का पाठ करो। तीसरे घर में बैठे मंगल का भी ratan आपने धारण करना है। अगर आपका मंगल यहाँ पे अस्त बैठा है फिर आप धारण कर सकते हैं, धन लाभ के लिए अच्छा वैसे होगा, तो यहाँ पे अगर अस्त है तब धारण करें। चौथे घर में देखो जी मंगल अच्छे फल भी देगा, बुरे फल भी। बुरे फल क्या देगा, थोड़ा सा माता को बीमार कर सकता है, जब घर में चोरी करा सकता है, मकान वाहन को लेकर दिक्कतें, ये बुरे फल देगा। इसके अलावा तीन दृष्टियां, चौथी यहाँ पड़ेगी पति पत्नी घर के ऊपर, तो थोड़ा सा विवाह में देरी कर सकता है क्योंकि कुंडली मंगलिक बनेगी। और दसवें घर को देखेगा, वैसे थोड़ा सा काम काज के लिए अच्छा है। और दसवें घर को, अ, आठवीं दृष्टि से अपने घर को देखेगा तो धन लाभ के लिए अच्छा है। मतलब चौथे घर में बैठा मंगल अच्छे फल क्या देगा, वो धन के लिए अच्छा है, आमदन बढ़ा देगा, काम काज के लिए अच्छा है। लेकिन खराब फल क्या देगा, माता मकान वाहन के लिए अच्छा नहीं होगा, थोड़ा सा पत्नी के लिए अच्छा नहीं होगा। वो आपने देखना है। ये चीज़ें बढ़ जाएंगी, अच्छे फल भी बढ़ जाएंगे, बुरे फल भी बढ़ जाएंगे अगर आप ratan दान करते हैं। तो अगर आपको लगता है कि भाई धन चाहिए मुझे, तो आप ratan दान कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कब करना है, अगर वो अस्त बैठा है, अगर आपका डिग्री पहले ही अच्छी लेके बैठा है, ratan धारण नहीं करना, ये भी आपने देखना है। अगर वो डिग्री अच्छी है तो धारण नहीं होता।
अस्त है तब धारण करना है। पाँचवें घर में बैठे देखो जी, पांचवा घर संतान का खराब फल क्या देगा? संतान का, आपकी पत्नी का, अगर आप लड़की हैं तो गर्भपात करा सकता है या संतान ऑपरेशन के द्वारा हो सकती है। और इसके अलावा अच्छे फल क्या देगा? तो यहाँ पे धारण करना है या नहीं भाई, सवाल ये है। अगर आपका यहाँ पे देखो जी मंगल अस्त बैठा है फिर आप धारण कर सकते हैं। कुछ कंडीशन ही है, वो भी कुछ कंडीशन ही है। कंडीशन क्या है? अच्छे फल क्या देगा? आयु के लिए अच्छा है, अपने घर को देख रहा है, आमदन के लिए अच्छा है। मतलब यहाँ पे अच्छे फल से आमदन के लिए होगा, आमदन बढ़ जाएगी, लेकिन बुरे फल क्या देगा? संतान के लिए अच्छा भाई नहीं होगा। वो चीज़ें देखनी पड़ती है। तो यहाँ पे आपको मैं ये बोलूँगा, अगर आप ऐसे धारण मत करें, कुंडली आप चाहे मुझसे दिखा सकते हैं व्हाट्सअप करके मुझे इस नंबर पे। तो क्योंकि इस कुंडली में ये मंगल देखो जी मार्केश भी है, बहुत कम कंडीशन है जहाँ पे ये धारण होता है। तो छठे घर में बैठा मंगल रत्न धारण नहीं करना, वैसे इसका अपना घर है तो यहाँ पे आप मत धारण करें क्योंकि ये घर अच्छा नहीं है। लेकिन यहाँ पे धारण कब होगा? अगर वो अस्त है, बिल्कुल कम अंशों के ऊपर अस्त है, फिर धारण होगा। ये सातवां घर है, इस घर में रत्न धारण करें या ना, अच्छे फल भी देगा बुरे फल भी। बुरे फल क्या देगा? पति पत्नी का घर है, ये पत्नी का घर है, तो लड़ाई झगड़े होंगे पति पत्नी में, या विवाह में देरी कर देगा, कुंडली बनेगी मंगलिक। अच्छे फल थोड़े से कामकाज के लिए अच्छा, लेकिन हेल्थ को खराब करेगा, धन की हानि। तो यहाँ पे भी रत्न मेरे हिसाब से धारण भाई मत करें। आठवें घर में बैठा वैसे उच्च का होगा, यहाँ पे भी रत्न धारण नहीं करना। अच्छे फल ये देगा, उम्र लंबी कर देगा। अगर यहाँ पे यहाँ पे आपका मंगल अस्त बैठा है फिर आप धारण कर सकते हैं, उसका अच्छा फल उम्र के लिए होगा, उम्र लंबी कर देगा। लेकिन वो धन की चौथे घर सातवीं दृष्टि से दूसरे घर को देखा, धन की हानि करेगा। यहाँ पे नौवें घर में बैठा है अगर मंगल आपका, तो भाग्य की हानि करेगा, तो यहाँ पे भी रत्न आपने धारण नहीं करना। कुछ कंडीशनें हैं जहाँ पे आप धारण कर सकते हैं। अगर आपका मतलब अस्त बैठा है, जहाँ चीज़ें जो लेनी है अपनी आमदन लेनी है, तो फिर यहाँ पे धारण कर सकते हैं, अगर अस्त है वो भी। दसवें घर में बैठा अगर मंगल आपका अस्त है फिर धारण कर सकते हैं, नहीं तो नहीं करना धारण। ग्यारहवें घर में देखो जी मंगल वैसे अच्छे वाली आमदन के लिए अच्छा है, आमदन के लिए अच्छा है। यहाँ पे आप धारण कब करें? अगर आपका मंगल अस्त है, नहीं तो नहीं करना। बारहवें घर में आपने मंगल का रत्न धारण नहीं करना। तो ये भी कुछ कंडीशनें होती है, कुंडली देख के असल में सही फलादेश पता चलता है कि भाई धारण आपको करना बनता है या नहीं। ऐसे देखो जी आप, और इसके साथ कभी भी आपने बुध का रत्न धारण नहीं करना मंगल के साथ, बुध का हो गया, शुक्र का रत्न धारण नहीं करना। इसके साथ आप मोती धारण कर सकते हैं, पुखराज धारण कर सकते हैं। और ये रत्न देखो जी मंगलवार को धारण किया जाता है, शुक्ल पक्ष का जो पहला मंगलवार होता है। और इसे हमेशा जो पुरुष होते हैं राइट हैंड की इस रिंग फिंगर में धारण करते हैं, और जो लेडीज़ है लेफ्ट हैंड की इस फिंगर में। इसको धारण किया जाता है जहाँ तो पित्तल, तांबा या सोना, चांदी में धारण नहीं होता ये। धारण करने से पहले कच्चे दूध में, गंगा जल में धोना होता है। वेट के अनुसार होता है। अगर आपका वेट सत्तर किलो है सवा सात रत्ती, नब्बे किलो है सवा नौ रत्ती, पचास किलो है सवा पाँच रत्ती। वेट के अनुसार आप देखना कि रत्न दान करना है, वेट के अनुसार ही होगा ये धारण। बाकी देखो जी, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट बॉक्स में आपके जो सवाल है आप मुझे पूछ भी सकते हैं। कुंडली दिखाना चाहते हैं मुझे आप इस नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं।